हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को देखा जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, काफ़ी अच्छी लेंथ में नज़र आ रही हैं। फिंगर्स की थिकनेस को आप यहाँ से बेस फैलेंजेस से चेक कर सकते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना ऐसे व्यक्ति का रहता है। अगर हम यहाँ पर इनकी तर्जनी उंगली की बात करें तो काफ़ी थिक और बिल्कुल स्ट्रेट इनकी गुरु फिंगर यहाँ पे नज़र आ रही है। गुरु फिंगर का इस तरह की फॉर्मेशन में होना दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज़ अच्छी रहेंगी, ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, एक स्पिरिचुअल टाइप की, ज्ञानवान टाइप की पर्सनैलिटी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर को देखें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे बहुत अच्छी लंबाई में बिल्कुल स्ट्रेट इनकी शनि फिंगर यहाँ पे नज़र आ रही है। शनि फिंगर का स्ट्रांग होना दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति हार्डवर्किंग होगा, ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो यह फिंगर लेंथ में काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल स्ट्रेट है। लंबाई में यह फिंगर इनकी तर्जनी से हल्की सी अधिक नजर आ रही है। सूर्य फिंगर का ज़्यादा लंबाई में होना व्यक्ति को थोड़ा रिस्क टेकर बनाता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति रिस्क ले बैठते हैं, अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीज़ों की तरफ भी व्यक्ति का रुझान आपको देखने को मिल सकता है। जबकि इस फिंगर का ज़्यादा लंबाई में होना एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल भी व्यक्ति को देता है। ऐसा व्यक्ति एक बहुत अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाने में भी कामयाब रहता है।
जिन लोगों की सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, अच्छी लंबाई में हो, ऐसे व्यक्ति काफ़ी क्रिएटिव नेचर के भी होते हैं। बहुत अच्छी आर्टिस्टिक और क्रिएटिविटी वाली क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिल जाएँगी। अगर हम इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर की बात करें तो यह फिंगर इनकी हथेली में काफ़ी लो सेट है। अगर हम फिंगर्स के नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं कि कंपैरेटिवली इनकी सूर्य फिंगर, शनि फिंगर काफ़ी हाई सेट है, इवन इनकी बृहस्पति फिंगर भी इनकी मरकरी फिंगर के मुकाबले हाई सेट है। मरकरी फिंगर आपको यहाँ पर काफ़ी नीचे से शुरू होती हुई नजर आएगी, जिसे हम लो सेट मरकरी फिंगर कहते हैं। इस फिंगर का लो सेट होना व्यक्ति को थोड़ी शाई नेचर देता है, थोड़ा हेजिटेशन वाला स्वभाव दे सकता है, जबकि इनकी मरकरी फिंगर की लंबाई काफ़ी अच्छी है। यह फिंगर लेंथ में सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुँचती हुई। इस तरह की मरकरी फिंगर का होना व्यक्ति को बहुत अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स देता है, काफ़ी अच्छा बिजनेस एक्यूमेन ऐसे व्यक्ति का आपको देखने को मिलेगा और ऐसे व्यक्ति की पूर्वानुमान लगाने की क्षमता भी काफ़ी बेहतर होती है जिनकी मरकरी फिंगर अच्छी लेंथ में नजर आए। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। अगर हम इनके गुरु पर्वत की ही बात करें तो आप देख सकते हैं इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी उठा हुआ गुरु पर्वत, जिस पर आपको कुछ प्रोग्रेस लाइंस, यह जो रेखाएँ नीचे से ऊपर का रुख करती हैं इन्हें प्रोग्रेस लाइंस कहा जाता है। ऐसी रेखाएँ अगर गुरु पर्वत के ऊपर मौजूद हों तो जीवन में बहुत अच्छी तरक्की देती हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी समझ की वजह से, अपनी नॉलेज की वजह से काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस लाइफ में पाने में कामयाब हो जाते हैं। यहाँ पर आपको कुछ आड़ी रेखाएँ भी नजर आएँगी जिन्हें हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं। इस तरह की रेखाओं का गुरु पर्वत पर होना व्यक्ति को सिंपैथेटिक स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं। शनि पर्वत की बात की जाए तो शनि का एरिया आपको यहाँ पे दबता हुआ नजर आएगा। एक लंबी शनि रेखा का अभाव भी है यहाँ पर, जिस वजह से ऐसे व्यक्ति को जीवन में काफी सारे उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं। जिनका शनि पर्वत दब रहा हो, ऐसे व्यक्ति को अपने करियर की शुरुआत में अधिक मेहनत करनी पड़ती है। अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ सकता है। यहाँ पर भाग्य रेखा तो मौजूद है, लेकिन यह भाग्य रेखा आगे चलकर आपको कुछ छोटे-छोटे हिस्सों में बंटती हुई नजर आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एरिया तक उसके बाद यह रेखा कुछ इस तरह से हल्के फ्रेगमेंट्स में नजर आ रही है, जिसकी वजह से जीवन में थोड़े अप्स एंड डाउन्स रहने की संभावनाएँ नजर आ रही हैं। सूर्य पर्वत की बात की जाए तो सूर्य का माउंट यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है। सूर्य माउंट का दबना जीवन में से यश को कम करता है। ऐसा व्यक्ति जिनका सूर्य पर्वत दब रहा हो, दूसरों के लिए कितना भी काम कर लें, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में उन्हें कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कह सकते हैं। मरकरी माउंट को देखें तो इनका मरकरी माउंट अच्छा है। मरकरी माउंट भले ही लो सेट है, लेकिन काफी उठा हुआ। मरकरी माउंट अगर उभरा हुआ हो तो यह व्यक्ति के बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रॉन्ग करता है। ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहते हैं। ऐसे व्यक्ति की डिसीजन मेकिंग भी स्ट्रांग होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी मेजर लाइंस को। सबसे पहले अगर हम इनके हार्ट लाइन की बात करें तो हार्ट लाइन कुछ इस तरह से आगे बढ़कर दो भागों में बढ़ती हुई आपको नजर आएगी और इस तरह का एक विष्णु सिंबल इनकी हथेली में बनता हुआ आपको नजर आएगा। विष्णु सिंबल का बनना यानी इस तरह की जो वी टाइप का सिंबल हार्ट लाइन के अंत में बनता है, इसी को विष्णु सिंबल कहते हैं। इसका बनना बहुत लकी होता है। जिनकी भी हथेली पर विष्णु सिंबल बनता है, ऐसा व्यक्ति जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब हो सकता है। ऐसा व्यक्ति तभी तरक्की कर पाता है जब ईमानदारी के रास्ते पर, सही रास्ते पर चलकर काम करे। अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं और तरक्की रुक सकती है। हार्ट लाइन पर कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस और कुछ हल्की आइलैंड टाइप की फॉर्मेशन आपको यहाँ पर बनती हुई नजर आएगी। कुछ इस तरह की डाउनवर्ड ब्रांचेस भी आप यहाँ पर देख पाएँगे, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति को लेटर एज में चलकर कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज का सामना करना पड़ सकता है। खास तौर पर 50 प्लस की एज के बाद ऐसे व्यक्ति को blood pressure, thyroid, cholesterol, diabetes जैसी समस्याएँ होने की संभावना इस तरह की डाउनवर्ड ब्रांचेस की वजह से रहती है। अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो आप देख पाएँगे एक मीडियम साइज्ड माइंड लाइन, साथ में ओवरलैपिंग के साथ साथ एक रेखा और चलती हुई जो यहाँ पर इंडिकेट करती है कि थोड़ी ओवर थिंकिंग की समस्या इस ऐसे व्यक्ति को इस तरह की डाउनवर्ड ब्रांच की वजह से हो सकती है। ऐसे व्यक्ति की मेमोरी अच्छी रहती है, लेकिन बीच में इस तरह की ब्रेक होने की वजह से, ओवरलैपिंग होने की वजह से थोड़ा मानसिक तनाव जैसी समस्या का सामना भी ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। हाथ में कुछ स्ट्रेस लाइंस आपको नजर आएँगी, इनकी मस्तिष्क रेखा को काटती हुई। इस तरह की रेखाओं को स्ट्रेस लाइंस या राहु रेखाएँ कहा जाता है। हाथ में अगर ऐसी रेखाएँ मौजूद हों तो ये व्यक्ति को बेवजह से स्ट्रेस देने का काम करती हैं, खासतौर पर मिडिल एज में इस तरह की रेखाओं का प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएँगे इनकी जो जीवन रेखा है काफ़ी अच्छी लंबाई में है और जीवन रेखा का अच्छी लेंथ में होना पॉजिटिव माना जाता है। यहाँ से शुरू होने वाली इनकी लाइफ लाइन कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर कलाई तक पहुँचती नजर आएगी। इस तरह की लाइफ लाइन और इसमें से एक ब्रांच का निकलकर बाहर की तरफ निकलना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति की जो एज है लगभग 75 से लेकर 80 के आसपास रहने की संभावनाएँ रहेंगी। इस तरह की ब्रांच होने की वजह से लंबी दूरी की यात्राएँ करने के मौके भी ऐसे व्यक्ति को मिलते हैं। यहाँ पर आप देख पाएँगे जीवन रेखा के लास्ट में चलकर आपको इस जगह पर एक फिश की आकृति बनती हुई नजर आएगी। इस तरह का साइन केतु पर्वत के ऊपर, यह जो एरिया रहता है बिल्कुल रिस्ट के पास का, इसको केतु माउंट कहते हैं, जो सर्कल के अंदर का हिस्सा है। यहाँ पर इस तरह का चिन्ह बनना काफी लकी होता है। जिनकी भी हथेली पर ऐसा फिश का सिंबल केतु पर्वत पर बने, ऐसा व्यक्ति जीवन में कई बार आकस्मिक धन लाभ पाता है। ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी के जरिए, इंश्योरेंस के माध्यम से या फिर इनहेरिटेंस के माध्यम से धन की प्राप्ति होने के योग बनते हैं। ऐसा व्यक्ति जीवन में लंबी दूरी की यात्राएँ भी करता है जिनके हाथ पर इस तरह का फिश का सिंबल हो। ऐसे व्यक्ति को फॉरेन ट्रैवल करने के मौके भी जीवन में मिलते हैं। यहाँ पर आप देख पाएँगे इनका जो वीनस माउंट है, यह जो एरिया है आपको हल्का सा फ्लैट होता नजर आएगा और काफी सारी आड़ी रेखाएँ इनके शुक्र पर्वत के ऊपर आपको नजर आएँगी। इस तरह की जो रेखाएँ हैं इनका शुक्र पर्वत के ऊपर होना वीनस के प्रभाव को कम करता है। ऐसी रेखाओं को हम पामिस्ट्री में वरी लाइंस कहते हैं और वरी लाइंस अगर हाथ पर मौजूद हों तो यह पारिवारिक चिंताओं को इंडिकेट करती हैं। ऐसे व्यक्ति को अपने पारिवारिक सदस्यों की हेल्थ को लेकर या उनकी वेलबींग को लेकर चिंताओं का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी रेखाओं का शुक्र पर्वत के ऊपर होना अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएँ होने से व्यक्ति व्यक्ति की फैमिली लाइफ में डिस्टर्बेंस रहती है, मैरिड लाइफ में भी यहाँ पर तनाव इस तरह की रेखाओं की वजह से होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। आप देख सकते हैं अंगूठे के ऊपर आपको इनके एक यव जैसा चिन्ह बनता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर आपको एक आँख जैसी आकृति बनती हुई नजर आएगी। इस तरह के साइन को बुद्धाज आई या फिर फिनिक्स आई का चिन्ह कहा जाता है। अंगूठे पर अगर ऐसा चिन्ह बने तो यह पॉजिटिव रिज़ल्ट देता है। अंगूठे पर ऐसा साइन बनने से व्यक्ति की सिक्स सेंस स्ट्रांग होती है। ऐसे व्यक्ति को आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास हो सकता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो या फिर अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो तो ऐसी चीज़ों का आभास ऐसे व्यक्ति को पहले से ही हो सकता है। हथेली के सेंटर में काफ़ी हद तक मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन होती हुई नज़र आ रही है, जो कुछ हल्की रेखाओं के माध्यम से नज़र आ रही है, लेकिन आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूँगा। यह जो रेखा है, इस रेखा को भाग्य रेखा कहा जाता है और यह जो आपको ब्रांच नज़र आ रही है, यह मस्तिष्क रेखा की ब्रांच है और यहाँ पर बहुत ही एक हल्की रेखा जिसको मरकरी लाइन कहते हैं। तीनों के इस तरह से यहाँ पर मौजूद होने से जो ट्रायंगल की शेप बनती है, इसी ट्रायंगल को मनी ट्रायंगल या धन त्रिकोण का नाम पामिस्ट्री में दिया गया यह जितनी गहरी रेखाओं से बनेगा, उतना अच्छा प्रभाव इसका होगा। यहाँ पर कुछ हल्की रेखाएँ होने से जीवन में खर्चे अधिक रह सकते हैं, लेकिन इस ट्रायंगल का बनना फिर भी लकी माना जाता है। ऐसा ट्रायंगल जिनके हाथ पर बनता है, ऐसे व्यक्ति की ओल्ड एज कंफर्टेबल होती है। ऐसे व्यक्ति के पास ओल्ड एज तक पहुँचते पहुँचते काफ़ी अच्छा धन आ जाता है। अगर इनके चंद्र यानी मून माउंट की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएँगे चंद्र का जो एरिया है यहाँ पर काफ़ी अच्छा है। साइड से थोड़ा सा कमज़ोर होता हुआ जिस वजह से बेचैनी और एंग्जाइटी की समस्या हो सकती है, जबकि कुछ रेखाएँ आपको इस तरह से इस माउंट पर ऊपर का रुख करती हुई नज़र आएँगी। चंद्र पर्वत पर जितनी अधिक रेखाएँ हों, उतनी ज़्यादा यात्राएँ जीवन में रहती हैं। ऐसे व्यक्ति को लाइफ में काफ़ी सारा ट्रैवल करना होता है और इस तरह की रेखाएँ होने से विदेश यात्राएँ करने के मौके भी मिलते हैं। लेकिन चंद्र पर्वत का दबना और इस पर एक से अधिक रेखाओं का होना व्यक्ति को थोड़ी बेचैनी और एंग्जाइटी जैसी समस्या भी देता है। तो दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।